हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel TEKTAR dot com में। दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपको मेरा वीडियो पसंद आता होगा। अगर पसंद आता है दोस्तों तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। दोस्तों मैं आपके लिए जानकारी लेकर के आया हूं LNMU Part 3 का एडमिट कार्ड कब जारी होगा। दोस्तों अभी सारे मेरे जितने भी दोस्त हैं, जो मेरे स्टूडेंट हैं पार्ट 3 के, सबका यही सवाल है कब जारी होगा। दोस्तों डेट क्लियर हो गया है कि 12 सितंबर से एग्ज़ाम है। तो दोस्तों हमेशा की तरह इस बार भी 5 दिन पहले या 6 दिन पहले आपको एडमिट कार्ड जारी किया जाएगा और 12 सितंबर से एग्ज़ाम होगा। तो दोस्तों इस हिसाब से दोस्तों 6 दिन पहले या 5 दिन पहले एडमिट कार्ड जारी किया जाता है। तो 12 सितंबर से एग्ज़ाम है दोस्तों, तो 5 या 6 को या 7 को एडमिट कार्ड जारी किया जाएगा। अब एडमिट कार्ड जारी होने के बाद सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या होता है कि कॉलेज जा कर के वहाँ से आपको वेरीफाई करवाना पड़ेगा, आपका एडमिट कार्ड प्रिंट आउट निकलवा करके जाना पड़ेगा आपके कॉलेज, वहाँ पे आपको मोहर लगेगा, आपके एडमिट कार्ड पे सिग्नेचर होगा, उसके बाद वेरीफाई हो जाने के बाद फिर आप एग्ज़ाम में बैठ सकते हैं। तो दोस्तों इस बात का ध्यान रखना है कि एडमिट कार्ड आने के बाद उसका प्रिंट आउट लेकर के आप अपने कॉलेज में जाएं, वहाँ पे साइन करवा ले और मोहर लगवा ले आपके कॉलेज से। तो दोस्तों अभी तक कोई लिंक जारी नहीं हुआ है। बहुत सारा वीडियो है जिसमें ये बताया जा रहा है कि लिंक जारी हो गया। कई स्टूडेंट मेरे पास आए, कई कमेंट आए कि क्या है अब जारी हुआ नहीं हुआ। तो दोस्तों अभी जारी नहीं हुआ है। मेरी बात हुई है वहाँ LNMU के एक प्रोफेसर हैं जो मुझे बताए हैं कि 5 या 6 तारीख को लिंक जारी किया जाएगा एडमिट कार्ड के लिए। तो दोस्तों उस टाइम देखेंगे, फिर आपको नोटिफिकेशन मिलेगा। दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताऊंगा, आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा आपके यूट्यूब चैनल से। दोस्तों तो जिस टाइम पता चलेगा मैं आपको उसी वक्त वीडियो बना के उसी टाइम आप लोग को इन्फॉर्म करूंगा। दोस्तों स्क्रीन पे जो अभी आपको नंबर दिख रहा है उसमें आपके कॉलेज का LNMU के प्रोफेसर, प्रिंसिपल और बहुत सारे जो हमारे प्रोफेसर हैं जो हमारे कॉलेज के हैं, उन सब का नंबर है। आप डायरेक्ट भी कांटेक्ट करके उनसे पूछ सकते हैं, लेकिन आपको मैं सही जानकारी दूंगा। नोटिफिकेशन आते ही मैं आपके लिए एक वीडियो बनाऊंगा और आपको आपके यूट्यूब चैनल से। आप।